साथियों, कहते हैं कि किस्मत माथे पर लिखी होती है। कोई भी जगह, कोई भी कोई भी स्थान, कोई भी कोठी, कोई भी ऐसा भवन हो जिसको देखते आपको पता चल जाए कि यहाँ पे रहने वालों का क्या स्टैंडर्ड है, सोचने का तरीका क्या है, उनकी कल्चर क्या है, और हो सकता है उनकी आर्थिक और उनकी पारिवारिक स्थिति का भी अंदाज़ा हमें किसी मकान की शक्ल देख के लग जाता है। साथियों, हम जो अपना घर बनाते हैं तो उसका जो एलिवेशन है उसमें हमें कुछ सावधानियां लेनी चाहिए। वास्तु के अनुसार क्या गलतियां नहीं करनी चाहिए, इन पर आज हम प्रकाश डालते हैं। अगर जानना चाहते हैं भवन के फ्रंट के बारे में, फासाड के बारे में, एलिवेशन के बारे में, मुखौटे के बारे में, सब एक ही नाम है, तो इस वीडियो पर चलिए आखिर तक। अगर आप नया मकान बना रहे हैं या जिस मकान में रहते हैं जानना चाहते हैं कि उसका एलिवेशन या उसका फ्रंट कैसा है, उसका मुखौटा कैसा है, उसका फासाड कैसा है, तो ये वीडियो आप ही के लिए बन रही है। ध्यान से देखिए, हो सकता है आपसे कोई छोटी मोटी उसमें गलती हो गई है। तो कभी-कभी क्या होता है, जैसे मैंने बोला कि किस्मत तो माथे पर लिखी होती है, ठीक कर लो माथे को, फोरहेड बड़ा, बड़ा माथा बड़ी किस्मत।
अंतर्राष्ट्रीय ख्याति प्राप्त सेलिब्रिटी Vastu Consultant, वास्तुशास्त्र के एनसाइक्लोपीडिया Dr Anand Bhardwaj.
नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj, आपका जाना पहचाना Vastu Consultant, और आप देख रहे हैं आज अपना खास कार्यक्रम वास्तुशास्त्र के बारे में, जिसमें आज हम चर्चा करने वाले हैं elevations के बारे में। बहुत सारे सवाल, बहुत सारी क्वेरी मेरे पास आती रहती हैं कि सर ये तो बता दो कि एलिवेशन कैसे बनना चाहिए। अब मैं कैसे बताऊं कैसे बनना चाहिए, मैं कहता हूं देखो कैसे बनना चाहिए कैसे नहीं बनना चाहिए वो दूसरी बात है, वो तो दिशाओं का होता है, कलर्स की बात होती है, लेकिन एलिवेशन में हमें क्या-क्या गलतियां नहीं करनी चाहिए, अगर ये आपको पता चल जाएगा तो आपका एलिवेशन बहुत अच्छा बन जाएगा। आज हम चर्चा इसी पर कर रहे हैं कि जो एलिवेशन आपका बनता है वो कैसा होना चाहिए। देखिए आपके सामने एक एलिवेशन किसी जगह का, ये बहुत सारे हाउस बने हुए हैं, एक कम्युनिटी बनी हुई है जिसके अंदर बहुत अच्छे elevations हैं। देखते ही आपको सुकून लगता है, देखते ही आपको सुकून मिलता है, ऐसा लगता है आपको कि यहाँ पर जो है सुकून, शांति और यहाँ पर अच्छा फील आ रहा होगा। देखिए फील गुड कहते हैं इसको हम लोग। बहुत अच्छा एलिवेशन, इसमें कुछ भी गलत नहीं है, मैं आगे चल के बताऊंगा गलत होता क्या है। बहुत अच्छा एलिवेशन। इसके बाद में नेक्स्ट आपको दिखाता हूं मैं second elevation, modern Vastu, modern science के हिसाब से, मॉडर्न हमारा जो आर्किटेक्चर साइंस है उसके हिसाब से ऐसे भवन भी बनते हैं जो कि अपने आप में बहुत अच्छे होते हैं, बहुत सुंदर होते हैं। अब इसके साथ साथ एक और दिखाता हूं आपको भवन में, ये देखिए रिवर्स में बना हुआ है इसमें। आजकल क्या है कि जब भवन निर्माण करते हैं तो उसमें बहुत सारे कलर कई तरह के हम एलिवेशन लेते हैं, लाइट ग्रे भी लेते हैं, उसमें ब्राउन भी लेते हैं। लेकिन वास्तुशास्त्र के अनुसार जो सावधानियां हमें लेनी चाहिए किसी भी एलिवेशन में, किसी भी घर में, वो क्या है। नंबर एक, किसी भी जो भी आप भवन बनाना चाह रहे हैं, बना रहे हैं, उसमें कोशिश करना चाहिए हमें कि हम सबसे पहले ये ध्यान करें कि कहीं पर भी पूरे के पूरे जितना आपका जो है ये बनता है, पूरा एलिवेशन बनता है, इस पूरे के अंदर कहीं पर भी ऐसे निशान ना हो, क्रॉस वाले निशान नहीं होने चाहिए कहीं पर भी किसी भी भवन, किसी भी एलिवेशन में। ये निशान बनते कैसे हैं मैं आपको बताता हूँ। अगर इसी बिल्डिंग में अगर किसी ने जो है, अगर आर्किटेक्ट ने इसी में अगर उसने एंटी वास्तु जो है कुछ एलिमेंट दिया होता तो हो सकता है कि यहाँ पर जो है कोई डिज़ाइन ऐसे बन जाते, कोई डिज़ाइन ऐसे बन जाते। ये ऐसा ऐसा डिज़ाइन बनता है जैसे कि आपने किसी बच्चे ने अपना कोई काम किया और टीचर ने उसको काटा मार दिया, उसे कट कर दिया। ये एलिवेशन, पहला सिद्धांत एलिवेशन का ये आता है, नंबर वन। नंबर टू, कभी भी जो हमारा एलिवेशन होता है उसमें ध्यान करें कि कभी भी उसमें कोई ऐसा निशान ना हो कि जो क्वेश्चन मार्क बनाता हो। एग्जाम्पल के लिए अगर मान लें इसी एलिवेशन में, ये जो एलिवेशन आपके सामने है, अगर इसी एलिवेशन में कहीं पर मैं क्वेश्चन मार्क बना देता हूं, अगर ऐसे डिजाइन बना देता हूं, तो ये भी जो है वास्तु के हिसाब से एक नेगेटिव पोजीशन बनती है। ये ऐसे डिजाइन जो है जिसमें क्वेश्चन मार्क होते हैं, ऐसे भी नहीं होना चाहिए। तीसरा, अगर कहीं पर आपने एलिवेशन बनाया और उसमें आपने क्या किया, एब्स्ट्रैक्ट बना दिया। एब्स्ट्रैक्ट का मतलब क्या होता है, जैसे ये दीवार बनाई, ये दीवार कहीं से ऊंची गई, कहीं से टेढ़ी गई, कहीं से कैसे, जिसे कहते हैं मॉडर्न आर्ट। जो मॉडर्न आर्ट के बनते हैं जिसमें टेढ़ी मेढ़ी चीज़ें बनती हैं, ये ऐसे यहाँ चला गया, वहाँ से वापस आ गया, उसके कोई मतलब कोई अजीब सी शेप, नॉन ज्योमेट्रिकल का शेप बनती है। या कभी-कभी हमने देखा है कि जैसे दरवाज़ा है, ये जो गेट है हमारा, अगर नॉर्मल है तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन कभी-कभी हमने देखा कि दरवाजे की शेप बड़ी अजीब होती है, ऐसा लगता है कि अभी गिर जाएगा। ये जो एक्सपेरिमेंट होते हैं ना, ये एक्सपेरिमेंट बड़े खतरनाक होते हैं। अच्छा खासा एलिवेशन, बहुत अच्छा एलिवेशन, अगर आप चाहें तो बहुत अच्छा बन सकता है, एलिवेशन में कोई समस्या नहीं है। दूसरा, जैसे कलर्स यहाँ पे यूज़ किए गए हैं, बहुत अच्छे कलर्स हैं, इसमें कोई समस्या नहीं है। फिर भी जो सबसे अच्छा एलिवेशन होता है वो होता है वाइट, वाइट के बाद ऑफ वाइट, आइवरी, जितने कलर्स होते हैं वो सबके सब कंफर्टेबल होते हैं। कोशिश करें कि ब्लैक कलर जो है एलिवेशन में आप यूज़ ना करें। दूसरी बात, अगर आपका भवन नॉर्थ फेसिंग है तो उसमें वाइट, Yellow, light yellow, light green, light blue, ये सब कलर यूज़ कर सकते हैं इसमें। और रेड कलर का को अवॉइड करें। अगर आपका एलिवेशन, अगर भवन आपका नॉर्थ फेसिंग है तो उसके अंदर हॉट कलर यूज़ नहीं करना है। अगर आपका भवन ईस्ट फेसिंग है, पूरा मुखी है, तो वहाँ पर येलो कलर बहुत अच्छा है, वहाँ ग्रीन कलर बहुत अच्छा है, वाइट तो है ही हर जगह पर, वाइट जो है ये तो यूनिवर्सल कलर है। अगर आपका एलिवेशन या आपका भवन साउथ फेसिंग है तो उसमें कोशिश करो उसमें कुछ रेड का या मैरून का उसमें एलिमेंट जरूर डाल दो। रेड से क्या होता है कि वो जो साउथ जो होता है एक, एक तरह से अग्नि की दिशा मानी जाती है, मंगल का स्थान माना जाता है, तो वहाँ पर रेड कलर बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल फील करता है। साथ साथ जो है इसके अंदर आप चाहें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा कि इसके जो शीशे हैं वो आप थोड़े से डार्क करते हैं, उसमें ब्लैकिश टिंट टिंट कर दें, ब्राउन कर दें, हैवी पर्दे वहाँ पर लगा दें, ज़्यादा अच्छा रहेगा। हाइट को बढ़ा दो साउथ में, जो साउथ का एलिवेशन है उसको ऊपर लेकर जाओ, ऊँचा लेकर जाओ, ज़्यादा अच्छा बनता है। अगर वेस्ट में आपने लेना है तो जो मेटालिक शेड्स होते हैं वो सबके सब बहुत कंफर्टेबल होते हैं। और वो जो मेटल जो मेटालिक शेड होते हैं उनमें भी साथ अगर आप चाहें तो एक हल्का सा लाइट ग्रे भी इसके अंदर ले सकते हैं। वाइट और आपको बताया मैंने ऑफ वाइट, ये तो यूनिवर्सल कलर्स हैं। ये कलर हर दिशा का अपना अलग होता है। ये जो डिज़ाइन मैंने आपको बताया वो डिज़ाइन कभी भी कोशिश करें कि किसी भी भवन में किसी भी एलिवेशन के अंदर वो डिज़ाइन नहीं आए जो जिनको मैंने मना किया। क्रॉस नहीं आना चाहिए, क्वेश्चन मार्क नहीं आना चाहिए और एब्स्ट्रैक्ट नहीं आने चाहिए। तीन तरह के डिज़ाइन ना हो, एलिवेशन बहुत सुंदर बनता है। और मैंने आपसे बोला था कि जो किस्मत होती है माथे पर लिखी होती है। कितना सुंदर, कितना कूल इफेक्ट देने वाली जगह है ये वाली। तो मुझे उम्मीद है कि आज अपने घर को चेक करना, उसमें कोई ऐसा एलिमेंट तो नहीं आ गया है जिससे कि वहाँ पर कुछ नेगेटिविटी पैदा होने वाली हो। इसके साथ साथ आप वहाँ पर फूलों की जो बेलें होती हैं, क्रीपर्स होते हैं, क्लाइंबर्स होते हैं, उनको भी यूज़ कर सकते हैं आराम से, कोई समस्या नहीं है अपने भवन में। और फूल पौधों का यूज़ करना वास्तु इसमें बहुत तारीफ़ करता है। आपकी कोई भी दिशा है, कहीं पर भी है, अगर कुछ प्लांटर यूज़ करते हैं वहाँ पर आप, तो प्लांटर्स के अंदर अच्छे अच्छे पौधे होते हैं, बहुत सारे जो है अच्छी एयर को साफ करने वाले पौधे होते हैं। स्पाइडर प्लांट है, स्नेक प्लांट है, और भी बहुत सारे पतली पत्ती के होते हैं, एरोकेरिया है, एरिका प्लांट है, जितने भी होते हैं ये सब के सब बहुत कंफर्टेबल होते हैं। अपने घर को भर दो पॉजिटिविटी से, एलिवेशन बनाओ वास्तु के अनुसार, कोई ऐसी गलती मत करो जो कि गलती हमारे लिए आगे चल के भारी पड़ जाए। मुझे लगता है एक छोटे से वीडियो में आपको अपना संदेश दे पाया मैं। अगर आपको अच्छा लगा तो आप इसको शेयर करो, लाइक करना मत भूलना। चैनल को अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया था, फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं आप, तो इसको आप सब्सक्राइब भी कर लें। अगला वीडियो फिर से आने वाला है एक नए टॉपिक के ऊपर, तब तक के लिए दें आप मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद, थैंक यू, और ध्यान रखें अपना और अपने परिवार का बहुत अधिक।